सो भारतीय टीम जो है अभी जिम्बाब्वे में है, जहां पर वो T20series खेल रही है। लेकिन अगला जो पड़ाव होगा वो होगा भारतीय टीम का Sri Lanka के साथ, जहां तीन T20 और तीन ODI मुकाबले खेले जाएंगे। ऐसे में चूंकि Rohit Sharma T20 से रिटायरमेंट ले चुके हैं, Viratkohli T20 से रिटायरमेंट ले चुके हैं, Ravindra Jadeja T20 से रिटायरमेंट ले चुके हैं, तो उनकी जगह कौन से खिलाड़ी आ सकते हैं और T20 फॉर्मेट में कप्तानी का दारोमदार किस खिलाड़ी को मिलेगा, इसको लेकर एक बड़ी अपडेट सामने आ रही है। आ, ऐसा हो सकता है कि इस हफ्ते के आखिर में जो सिलेक्शन कमेटी है वो बैठे और टीम का चुनाव करे। अब सवाल ये उठता है कि T20 फॉर्मेट में रोहित चूंकि अब नहीं है तो किसको कप्तानी दी जा सकती है। हमने देखा है कि HARDIK Pandya एक ऐसा नाम है जो T20 की कप्तानी कई मौकों पर कर चुके हैं, इसलिए सोर्सेज के जरिए जो जानकारी मिल रही है ऐसा हो सकता है कि HARDIK Pandya को ही T20 की कमान दी जाए अगर वो अवेलेबल हैं तो। इन केस अगर वो अवेलेबल नहीं है तो सूर्यकुमार यादव को ये दारोमदार दिया जा सकता है। लेकिन ऐसी जानकारी है कि शायद HARDIK Pandya आपको बतौर कप्तान Sri Lanka के साथ खेलते हुए नजर आएंगे T20 फॉर्मेट में। वहीं अगर हम ODI की बात करें तो वहां पर KL RAHUL की वापसी बतौर कप्तान हो सकती है। इस सिलेक्शन कमेटी में काफ़ी कड़े डिसीजंस लिए जाएंगे और ये भी ध्यान में रखा जाएगा कि भाई आपका T20 फॉर्मेट लॉन्गर पिक्चर में आपकी कोर टीम क्या है। बहुत सारे ऐसे स्लॉट्स हैं जिनको लेकर कंपटीशन बढ़ गया है। भले ही Rohit Sharma अब T20 में नहीं होंगे, लेकिन उनकी जगह ऐसे बहुत सारे खिलाड़ी हैं जिनको आप देख रहे हैं और ये भी आप समझ सकते हैं कि उनका टफ कंपटीशन है उस स्लॉट को भरने के लिए। तो T20 फॉर्मेट में आपको जब Sri Lanka के खिलाफ टीम अनाउंस होगी तो आपको एक ऐसा प्रारूप समझ में आएगा जो कि गोइंग फॉरवर्ड लंबे अगर हम समय को ध्यान में रखते हुए टीम देखेंगे तो कहीं ना कहीं एक उसकी छवि आपको नजर आएगी। दूसरा जो सबसे बड़ा चेंज होगा वो ये होगा कि यहाँ चूंकि Rohit Sharma अभी रेस्ट पर हैं T20 World Cup जीतने के बाद, तो वो ODI मैचेस में नहीं अवेलेबल होंगे। एस आप कह सकते हैं कि एपिसोड में KL RAHUL को कप्तानी का दारोमदार मिल सकता है, ऐसी जानकारी है। तो दो चीज़ें हुई, पहला तो ये कि गौतम गंभीर इसी Sri Lanka वाली सीरीज से भारतीय टीम के साथ जुड़ेंगे बतौर हेड कोच। कल ही जो है उनके नाम की औपचारिक घोषणा भी हुई है और तमाम डेवलपमेंट्स जो है गौतम गंभीर को लेकर सामने भी आ रहे हैं। लेकिन हम आपको इस वीडियो में खासतौर पर यह बताना चाह रहे हैं कि कप्तानी दोनों ही फॉर्मेट में किसको किसको मिल सकती है। So as of now Hardik Pandya T20 में कप्तान बनते हुए नजर आ रहे हैं और ODIs में KL RAHUL को ये जिम्मेदारी दी जा सकती है। सिलेक्शन कमेटी जो है वो इस हफ्ते के आखिर में उनके बैठने की उम्मीद है और वहाँ पर गौतम गंभीर भी चूंकि हेड कोच हैं तो वो उसमें शामिल होंगे। वर्चुअली ये मीटिंग होने के पूरे चांसेस हैं। हालांकि गौतम गंभीर आ, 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 कल मुंबई की तरफ ज़रूर जा रहे हैं, लेकिन अभी ये कहना थोड़ा सा you know मुश्किल होगा कि क्या वो यहाँ फिजिकली अटेंड करेंगे इस मीटिंग को या वर्चुअली। मुझे लगता है कि शायद वर्चुअली ही ये मीटिंग की जाएगी, जहाँ पर हमें टीम की जानकारी मिलेगी जो कि Sri Lanka के खिलाफ आपको खेलते हुए नजर आएगी। तो ऐसी तमाम और भी अपडेट के लिए आप प्लीज़ Sports Tak को सब्सक्राइब करिए, हमारा नोटिफिकेशन बेल ज़रूर दबाइए और फिलहाल के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। Thank you.